पाकिस्तान पिछले कुछ सालों से अलग अलग तरह की आंतरिक समस्याओं से जूझ रहा है और देश की बिगड़ी हुई अर्थव्यवस्था, राजनीतिक अस्थिरता और बढ़ती हुई चरमपंथी घटनाओं ने पाकिस्तान को कई मोर्चों पर फंसा रखा है। ऐसे में ईरान के साथ हाल का तनाव जहां पाकिस्तान के लिए एक परेशानी वाली बात है, वहीं इसे दोनों देशों के बीच संबंधों को लेकर एक बड़ा झटका समझा जा रहा है। पाकिस्तान के अपने पूर्वी पड़ोसी देश भारत और पश्चिमी पड़ोसी देश अफ़ग़ानिस्तान के साथ संबंध पहले से ही तनावपूर्ण हैं और ऐसे में ईरान के साथ मोर्चा खोलने को क्षेत्र में राजनयिक और भौगोलिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। अगर पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पर नजर डालें तो पाकिस्तान में आम चुनाव में सिर्फ कुछ दिन बचे हैं, जबकि देश को आर्थिक बदहाली से निपटने के लिए मित्र देशों से लिए गए कर्ज को वापस करने का वक्त बढ़ाने का अनुरोध करना पड़ रहा है। ऐसे में पाकिस्तान और ईरान के बीच हाल के तनाव के बाद ये राय बन रही है कि पहले से आंतरिक समस्याओं से दो चार पाकिस्तान अब अपने तीन पड़ोसी देशों भारत, अफ़ग़ानिस्तान और ईरान के साथ सीमा पर लड़ाई में उलझ गया है। सवाल उठ रहे हैं कि पाकिस्तान के तीन पड़ोसी देशों के साथ तनाव के कारण क्या हैं? क्या ऐसा पाकिस्तान की भौगोलिक और सुरक्षा स्थिति या अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों की भूमिका के कारण हो रहा है? क्या पाकिस्तान क्षेत्रीय स्तर पर अकेला पड़ता जा रहा है? पाकिस्तान की अपने तीन पड़ोसी देशों के साथ मोर्चाबंदी की वजह के बारे में बात करते हुए सेनेट की रक्षा समिति के अध्यक्ष सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना है कि पाकिस्तान और ईरान के बीच हाल के तनाव को भौगोलिक राजनीति की पृष्ठभूमि में देखा जाना चाहिए। वो कहते हैं, ये इलाका पिछले तीन चार दशकों से अस्थिर है। पहले यहाँ रूस और अफ़ग़ानिस्तान की जंग हुई, फिर अमेरिका ने अफ़ग़ानिस्तान में कार्रवाइयाँ की और अब चरमपंथ ने इस क्षेत्र को प्रभावित किया है। पाकिस्तान इस क्षेत्र में अकेला परमाणु शक्ति संपन्न देश है और वो इन सभी परिस्थितियों से प्रभावित हो रहा है। उनके मुताबिक भारत के साथ संबंधों में तनाव का कारण यह है कि वो इस इलाके और ख़ास तौर पर कश्मीर में वर्चस्व चाहता है, जबकि पाकिस्तान कश्मीर के विवाद का संयुक्त राष्ट्र के प्रस्तावों के तहत राजनीतिक हल चाहता है। अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विश्लेषक डॉक्टर हुमा बकाई ने इस बारे में बीबीसी से कहा कि यह स्थिति कोई नई नहीं है। इस बारे में पाकिस्तान कई बार कह चुका है कि पड़ोसी देशों की धरती उसके खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। हुमा बकाई के अनुसार ईरान के साथ हाल के तनाव की वजह ईरान के अंदर भी मिलती है। ये एक ऐसे समय हुआ है जब चाबहार में पाकिस्तानी शिष्टमंडल मौजूद था। वो कहती हैं, अफ़ग़ानिस्तान और ईरान दोनों के साथ पाकिस्तान ने हमेशा रणनीतिक धैर्य दिखाया है। पाकिस्तान ने ईरान और अफ़ग़ानिस्तान के साथ संबंधों को कभी एक सीमा से अधिक खराब नहीं होने दिया। ईरान के साथ हाल के तनाव पर गहरी निगाह रखने वाले पाकिस्तान के पूर्व विदेश सचिव एजाज अहमद चौधरी ने बीबीसी से कहा कि पाकिस्तान की तीनों पड़ोसी देशों के साथ मोर्चाबंदी की राय गलत है और तेहरान के साथ जारी तनाव में कमी आ रही है। वो कहते हैं, ईरान के साथ पाकिस्तान के हमेशा अच्छे संबंध रहे हैं। कुछ बॉर्डर मैनेजमेंट की समस्या थी जो अभी बढ़ी है। जो ईरान ने किया वो गलत था। ईरान को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
लेकिन सवाल अब भी वही है, क्या पाकिस्तान अकेला पड़ रहा है? सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद इस बारे में राय देते हुए कहते हैं कि ये बात गलत है कि पाकिस्तान क्षेत्र में अकेला पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के इस समय भी चीन, ईरान और अफ़गानिस्तान के साथ व्यापारिक और राजनयिक संबंध हैं। पाकिस्तान क्षेत्र का एक परमाणु हथियार संपन्न देश होने के कारण भी महत्व रखता है। एजाज अहमद चौधरी भी क्षेत्र में पाकिस्तान के अकेले पड़ जाने की राय से सहमत नजर नहीं आते। वो कहते हैं, भविष्य की रणनीति के लिए जरूरी है कि हम ईरान और अफगानिस्तान के साथ अपने बॉर्डर मैनेजमेंट की व्यवस्था को ठीक करते हुए अपनी समस्याएं हल करें। इस बारे में डॉक्टर हुमा बकाई कहती हैं कि आने वाले समय में ईरान और पाकिस्तान के संबंधों में चीन की भूमिका का महत्व बढ़ जाएगा। उनका कहना था कि चीन ने पाकिस्तान और ईरान में भारी निवेश कर रखा है और वो नहीं चाहेगा कि क्षेत्र में अस्थिरता हो, इसीलिए उसने सबसे पहले आगे बढ़कर मध्यस्थता की पेशकश की है।